Hello friends, welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो masterchef और आज का अपना recipe butter pepper chicken Chinese style में बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान तरीके से आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा Butter Pepper Chicken का recipe. तो वीडियो के लास्ट तक जरूर बनाए रहना और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे कढ़ाई, उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ऑयल और उसके बाद ऐड करेंगे इसमें गार्लिक चॉप और ginger chop one one spoon और साथ में इसमें ऐड कर देंगे चिली चॉप। जितना भी आप स्पाइसी खाते हो उसी हिसाब से आप ऐड कर सकते हो। और इसको मिला लेंगे। करीबन हम इसको 85 से 90 के बीच में हम लोग इसको फ्राई करेंगे। 100% नहीं करेंगे, एकदम ब्राउन नहीं करना। Chinese कभी Chinese खाने में ब्राउन नहीं करेंगे। अब इसके बाद हम लोग कैप्सिकम क्यूब्स और कांदा क्यूब्स ऐड कर देंगे और इसको थोड़ा सा मिला देंगे और उसके बाद हम लोग इसमें ऐड करेंगे chicken स्टॉक। Chicken स्टॉक मैंने करीबन इसमें 2 डब्बू ऐड किया है, करीबन हाफ लीटर, तो आप देखना। और उसके बाद ऐड करेंगे हम लोग सॉस। सॉस में सबसे पहले ऐड करूँगा मैं थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा टमाटो केचप, आप लोग देख सकते हो हाफ स्पून टमाटो केचप और हाफ स्पून ऐड करूँगा मैं इसमें रेड चिली पेस्ट। और इसका जो recipe वो आ गया है, आप आई बटन में देख सकते हो। रेड चिली पेस्ट का recipe वो आई बटन में आपको मिल जाएगा। मसाले में ऐड करेंगे salt, white pepper, black pepper और ये black pepper powder. Black pepper भी जाएगा क्योंकि पेपर है, Pepper Chicken है तो ब्लैक पेपर भी जाएगा और पाउडर भी जाएगा। लास्ट में ऐड करूँगा मैं इसमें थोड़ा सा विनेगर और इसको अच्छे से मिला देंगे और इसको पकने देंगे और पका के इसका मसाला जो थोड़ा सा वो कर लेंगे। ये ब्लैक पेपर पाउडर थोड़ा सा कम लगा तो मैंने थोड़ा सा और ऐड किया इसमें। अब इसमें ऐड करूँगा मैं थोड़ा सा बटर, इसका जो इसमें टेस्ट आना चाहिए, फ्लेवर आना चाहिए। और अब ऐड करूँगा मैं थोड़ा सा इसमें फ्रेश क्रीम और इसका जो कलर है हम लोग वाइट कर देंगे इस तरीके से। आप देख सकते हो बहुत ही स्पेशल डिश है, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर बना के ट्राई करना। आप इसमें कैप्सिकम कांदे की क्वालिटी बढ़ा भी सकते हो और कम भी कर सकते हो, जैसे भी आपको पसंद है। अब लास्ट में मैंने इसमें ऐड करा हरा कांदा और उसके बाद जो chicken, हमारा जो chicken पकौड़ा है उसको रेडी कर दिया। इसका recipe मैं आई बटन में डाल दूंगा कैसे बनाते हैं chicken मंचूरियन का जो पकौड़ा बनाते हैं हम लोग, वो कैसे बनाते हैं। सिर्फ दो ही मसाले होते हैं Chinese में, एक रेड में और एक वाइट में। ये वाइट में फ्राई किया हुआ मैं आई बटन में डाल दूंगा, आप वो वीडियो देखोगे आपकी समझ में आ जाएगा। और लास्ट में ऐड करूँगा इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर और इसको अब ड्राई कर लेंगे हम लोग एकदम से।
और क्रीम डालने के बाद इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, अन्य पूरा जितना भी आपका सारा ऑयली हो जाएगा। सिर्फ हमको इतना ही कर, इतना ऑयल लाना है इसमें कि हमको लगे बटर का थोड़ा सा फ्लेवर आना चाहिए, जो हम लोग बटर डाले हैं तो वो थोड़ा सा ऑयल दिख के आना चाहिए। तो जब भी हमारा Butter Pepper Chicken का recipe कहलाएगा। और आप लोग देख सकते हो हमारा जो है बटर वो भी दिखाई दे रहा है और पेपर भी, और बहुत ही स्वाद ही, बहुत ही अनुस, बहुत ही अच्छी recipe. तो प्लीज़ एक बार ज़रूर शेयर करना। अगर आप, अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना। अगर आपको कुछ भी सवाल पूछना हो तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पे जा सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी है मेरी masterchef Indian08, same ही नाम से। अगर आपका कोई सवाल है या कोई recipe सीखनी है तो आप जा सकते हो वहाँ पर और मुझे फॉलो भी कर सकते हो। तो आज की recipe इतनी थी बस। Thank you so much. आप लोग इतना ज़्यादा प्यार दे रहे हो, इतनी ज़्यादा वो कर रहे हो, थैंक यू सो मच। बस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाय।